Ayushman Card की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। अगर आपका भी अभी तक Ayushman Card बना हुआ नहीं है और ना ही आप लोगों का Ayushman Card योजना की लिस्ट में नाम है, तो अब आप लोग अपने Ration Card के माध्यम से भी एक न्यू Ayushman Card बना सकते हैं। Ration Card दोस्तों दो तरह का होता है, एक पात्र गृहस्थी और एक अंत्योदय। तो दोनों में से कोई भी Ration Card आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जैसे ही आप लोग Ration Card नंबर एंटर करेंगे, इसके बाद आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर्स होंगे सभी मेंबर्स के नेम वहां पर आ जाएंगे और इसके बाद आप लोग ऑनलाइन ही घर बैठे अपने मोबाइल फोन से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप Ration Card के माध्यम से एक न्यू Ayushman Card के लिए ऑनलाइन अप्लाई किस प्रकार से कर सकते हैं। प्ले स्टोर से आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है और इसके बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करके वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके इस वाले मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा होगा, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करना है और लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन करेंगे, अब आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है। सर्च किस तरह से करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर स्कीम सेलेक्ट करना है, जिसमें कि आपको PMJAY वाली स्कीम को सेलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर बेनिफिशियरी सेलेक्ट करना है, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइव प्रकार से आप लोग बेनिफिशियरी को सर्च कर सकते हैं, जिसमें कि आपको यहाँ पर फैमिली आईडी के माध्यम से सर्च करना है। अगर आप लोग Ration Card के माध्यम से Ayushman Card अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर फैमिली आईडी वाले ऑप्शन को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब आपको यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फैमिली आईडी एंटर कर देनी है। फैमिली आईडी में आपको यहाँ पर अपना Ration Card नंबर एंटर करना है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो Ration Card से Ayushman Card बन रहे हैं, अभी फिलहाल मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसमें ये बताया गया है कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश से हैं तो ही आप लोग Ration Card के माध्यम से एक न्यू Ayushman Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को Ration Card नंबर को एंटर कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों एक और शर्त है, आपके Ration Card में सिक्स यूनिट से कम है तो आप लोग इस प्रोसेस के माध्यम से Ayushman Card नहीं बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर Ration Card नंबर को एंटर कर दिया है। इसके बाद हम यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। और दोस्तों मैं आपको ये जितना भी प्रोसेस बता रहा हूँ ये ऑनलाइन लाइव आप लोगों को दिखा रहा हूँ। इसके बाद जैसे ही कुछ नीचे की साइड में आएंगे तो अभी मैंने यहाँ पर जो भी Ration Card नंबर एंटर किया है उस Ration Card के अंतर्गत जितने भी यूनिट उस Ration Card में है सभी यूनिट आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर अभी आप देखेंगे इस Ration Card में टोटल सिक्स यूनिट थे और सिक्स यूनिट यहाँ पर आ चुके हैं। इनकी फैमिली में अभी तक किसी का भी Ayushman Card बना हुआ नहीं था और ना ही इनका Ayushman Card योजना की लिस्ट में नाम था। और यहाँ पर इन लोगों के जो भी नाम हैं वह आ चुके हैं, लेकिन इनका Ayushman Card बना हुआ नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये ऑरेंज कलर के निशान आ रहे हैं।
अब इस Ayushman Card को इनको किस तरह से अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर नाम देखने को मिलेगा और नेम के जस्ट सामने ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आइडेंटिफाइड। तो आपको आइडेंटिफाइड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर चार ऑप्शन मिलते हैं आपको ऑथेंटिकेट करने के लिए। सबसे पहला ऑप्शन मिल जाता है आपको आधार ओटीपी का और दूसरा यहाँ पर फिंगरप्रिंट, तीसरा आयरिस स्कैन, चौथा फेस ऑथेंटिकेशन। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप यहाँ पर आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपके पास अगर फिंगरप्रिंट डिवाइस है तो आप फिंगरप्रिंट के माध्यम से भी ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे, इनके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। और यहाँ पर आप लोग ये भी देख सकते हैं कि आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। लास्ट के फोर डिजिट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आपको पता चल जाएगा। तो इसी मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा, ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ऊपर के साइड में लिखा हुआ है ई के वाई सी और इसी के जस्ट नीचे ही आप लोगों को यहाँ पर उस व्यक्ति की कंप्लीट डिटेल देखने को मिल जाएगी, जैसे कि उसका नाम, आधार नंबर और फैमिली आईडी। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है और आपको यहाँ पर दोबारा से आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके इस वाले मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। और दोस्तों आपके आधार में जो भी लिंक मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब जैसे ही आप लोग ओटीपी को फिलअप करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उस व्यक्ति की कंप्लीट डिटेल आपके सामने आ जाएगी और साथ ही उसके जो आधार कार्ड में फ़ोटो लगा हुआ है वह फ़ोटो यहाँ पर आ जाएगा। अब आप लोगों को यहाँ पर एक न्यू पिक को कैप्चर करके अपलोड करनी पड़ेगी, जो कि आप लोग यहाँ पर साइड में देख सकते हैं। पिक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोगों को लाइव फोटो को यहाँ पर खींच करके अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना पड़ेगा, जिसमें कि सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है do you have a mobile number, तो आपको यस करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने उस मोबाइल नंबर को एंटर करना है और आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे आपके इस वाले मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। ओटीपी को फिल करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर रिलेशन को सेलेक्ट कर लेना है, जिसके लिए आपको रिलेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी रिलेशन है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ पर फैमिली हेड है या फिर वाइफ है, हस्बैंड है, तो यहाँ पर हमने रिलेशन को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर ईयर ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको पूरी डेट ऑफ बर्थ को फिलअप नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ की ईयर को सिलेक्ट कर लेना है।
और इसके बाद आपको यहाँ पर अपने एरिया के पिन कोड को टाइप कर देना। पिन कोड को टाइप करने के बाद अब आपको यहाँ पर रूरल या फिर अर्बन सेलेक्ट करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो आपको रूरल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और नगरीय के लिए अर्बन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर अपने सब डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको यहाँ पर अपने विलेज का नाम यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। विलेज का नाम सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरह से देख लेना है, कोई भी मिस्टेक तो नहीं है। और अगर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन सही है तो आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे इसके बाद आपका जो भी Ayushman Card है वह यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा और अप्लाई होने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर अप्रूव होने में वेट करना पड़ेगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि Ayushman Card को अप्लाई करने के बाद उसका स्टेटस किस तरह से चेक करना है। तो स्टेटस को चेक करने के लिए सबसे पहले आपको स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है, इसके बाद स्कीम का नाम, यहाँ पर आप लोगों को फैमिली आईडी सेलेक्ट कर लेनी है और इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम। अब आप लोगों को यहाँ पर दोबारा से फैमिली आईडी को एंटर कर देना है और फैमिली आईडी एंटर करने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पर सर्च करेंगे इसके बाद यहाँ पर आपकी फैमिली में जितने भी लोगों के कार्ड अप्रूव हो जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ग्रीन कलर के टिक लग के आ जाएंगे और साथ ही आप लोगों को यहाँ पर अप्रूव्ड देखने को मिल जाएगा। और जिसका भी कार्ड अभी पेंडिंग में होगा, बना हुआ नहीं होगा, तो उसमें आप लोगों को ऑरेंज कलर का टिक देखने को मिल जाएगा और साथ ही सामने के साइड में आप लोगों को पेंडिंग लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों का अगर कार्ड पेंडिंग में है तो कुछ दिनों तक वेट करना है, इसके बाद यहाँ पर अप्रूव हो जाएगा। और अगर आप लोगों का कार्ड अप्रूव हो चुका है तो आपको यहाँ पर अप्रूव्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहीं से अपने Ayushman Card को डाउनलोड कर सकते हैं। अप्रूव्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी फिल करेंगे और इसके बाद आप लोगों को अपने कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही Ration Card के माध्यम से एक न्यू Ayushman Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन या फिर सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।